हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है tashmina fashion चैनल पे। और आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज इस वीडियो में मैं आपको slits पे लेस लगाने का बताऊंगी। ये जो डिज़ाइंस है आजकल बहुत ट्रेंडिंग में है और हर कोई बहुत पसंद कर रहा है इसे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो कि हम slits पे जो है इनविजिबल लेस कैसे लगाएं। तो यहाँ पे जो है हमारा हिप है, तो हिप से हमने जो है एकदम स्ट्रेट slits को मोड़ना है, जो हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन है, और उस पर हमने जो है प्रेस से अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे कि वहाँ पे एक निशान बन जाए, या फिर आप चाहें तो वहाँ पे जो है चौक से निशान लगा लेंगे, लगा ले तो आपके लिए बहुत आसानी होगी। तो यहाँ पे हमने जो है प्रेस से इसे सेट कर लिया हुआ है और इसी तरीके से हमने जो है चारों तरफ slits को मोड़ते हुए मार्जिन जो हमारा है और इस पर हमने प्रेस से सेट कर लेंगे तो हमें आसानी होगी। तो देखिए यहाँ पे हमने जो प्रेस से निशान बनाया हुआ था बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो उसी निशान के ऊपर हमने जो है लेस लगाना है। तो यहाँ पे हमने जो है ये वाइट कलर की लेस ली हुई है जो आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगी, या फिर आप अपनी पसंद से कोई भी लेस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम नीचे की तरफ हमारी राइट साइड रखेंगे और ऊपर की तरफ हमारी रॉन्ग साइड। जब हम इसे टर्न करेंगे तो ऊपर हमारी राइट साइड आ जाएगी। तो जो हमारा निशान है उसी निशान के ऊपर हमने जो है उसके ऊपर रखते हुए लेस को हमने सिलाई लगा लेनी है। इस लेस को हमने जो है चाक के ऊपर तक लगाना है, एक इंच ऊपर तक। फिर हम जो है इस लेस को कट करके निकाल देंगे। देखिए हम हमारी लेस जो है लगा ली हुई है और चाक के एक इंच ऊपर तक हमने लगाई हुई है। आप एक इंच या आधा इंच ऊपर लगा सकते हैं। तो अभी नीचे की तरफ से हमने जो है थोड़ा सा फैब्रिक को मोड़ेंगे, फिर उसके बाद थोड़ा सा और मोड़ते हुए हमने जो है लेस को कवर कर लेंगे और उसके ऊपर हम बारीक सिलाई लगाएंगे। और इस सिलाई को हम जो है ऊपर तक लगा लेंगे, हिप तक। तो देखिए यहाँ पे हमारी लेस जो है ऊपर तक हमने लगा ली हुई है और इसे ऐसे टर्न करेंगे तो हमारी जो लेस है वो गुम हो जाएगी, तो बिल्कुल इनविजिबल ये हो जाएगी। तो अभी हमने जो है ऊपर की तरफ से जो है बड़ा टका करके सिलाई लगा लेंगे। तो बाद में हम इस बड़ा टका करके जो सिलाई लगाई हुई है उस सिलाई को निकाल देंगे और बाद में हाथ सिलाई कर लेंगे।
देखिए हमने लेस को एक तरफ लगा ली हुई है और इसी तरीके से हमने जो है दूसरी तरफ भी लेस को लगा के तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने जो है दोनों तरफ लेस को लगा के तैयार कर लिया हुआ है और ये इतनी फिनिशिंग के साथ लगी हुई है। जो बड़ा टका करके सिलाई हमने लगाई हुई थी उसे निकाल दी हुई है और नीचे की तरफ हमने जो है हाथ सिलाई कर दी हुई है। इसमें बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आ गई है और हमारी जो इनविजिबल लेस है वो लग के तैयार है। तो बाद में हमने जो है नीचे की तरफ जो दामन है उसे भी मोड़ दिया हुआ था और इसे भी हैंड स्टिच कर लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने जो दामन को पतला मोड़ा हुआ है, आप चाहे तो इसे चौड़ा भी मोड़ सकते हैं, या आपके ऊपर है। तो आपको मेरी आज की डिज़ाइन, मेरी वीडियो कैसी लगी, लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में।